आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क में हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। डेब्यू के साथ सरफराज खान की आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में एंट्री, दिग्गजों को छोड़ दिया पीछे। यशस्वी जायसवाल का बड़ा धमाका, एक साथ इतने स्थानों की लगाई छलांग। बुमराह की जगह गदर मचाने को तैयार ये तेज गेंदबाज रांची स्टेट में करेगा डेब्यू। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। डेब्यू के साथ सरफराज खान की आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में एंट्री, दिग्गजों को छोड़ दिया पीछे। डोमेस्टिक क्रिकेट में बड़े-बड़े कारनामे करने वाले युवा बल्लेबाज सरफराज खान अब भारतीय टीम के भी खिलाड़ी बन गए हैं। उनके इंटरनेशनल डेब्यू का इंतजार पिछले करीब दो सालों से किया जा रहा था, जो इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में पूरा हो गया है। सरफराज ने जिस तरह घरेलू क्रिकेट में रन बनाए हैं, उसी तरह का आगाज इंटरनेशनल में भी किया है। पहले ही टेस्ट की दो पारियों को अर्धशतक लगाने वाले वो भारत के कुछ चुनिंदा खिलाड़ियों की लिस्ट में शामिल हो गए हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने आईसीसी रैंकिंग की टॉप हंड्रेड खिलाड़ियों की लिस्ट में एंट्री भी कर ली है। सरफराज ने इससे पहले इंटरनेशनल मैच नहीं खेले, इसलिए उनकी बल्लेबाजी स्टाइल के बारे में अभी अंग्रेज गेंदबाजों को ज़्यादा पता नहीं था। अब सरफराज एक मैच खेल चुके हैं और उसकी बल्लेबाजी की शैली को इंग्लैंड ने देख लिया है, इसलिए वो अगले मैच में उस रणनीति के हिसाब से ही उनको गेंदबाजी करेंगे। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि दूसरे मैच में वो जब रांची में उतरेंगे तो कैसा प्रदर्शन करने में कामयाब होते हैं। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। यशस्वी जायसवाल का बड़ा धमाका, एक साथ लगाई इतने स्थानों की छलांग। भारत और इंग्लैंड के बीच खेला जा रहा टेस्ट सीरीज के बीच आईसीसी और नई रैंकिंग जारी कर दी गई है। इससे पहले नंबर वन पर अभी भी न्यूजीलैंड के केन विलियम्स है। इस बीच न्यूजीलैंड के डैरिल मिचेल और पाकिस्तान के पूर्व कप्तान बाबर आजम को फायदा हुआ है, लेकिन सबसे ज्यादा उछाल इस बार भारत के सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल को मिला है। वहीं इंग्लैंड के लिए बेहतरीन बल्लेबाज करने वाले बेन डकेट ने भी लंबी छलांग लगाई है। आईसीसी की ओर से जारी की गई नई रैंकिंग में न्यूजीलैंड के केन विलियम्स अभी भी नंबर वन की कुर्सी पर कब्जा जमाए हुए हैं। उनकी रेटिंग अब बढ़कर आठ सौ तिरानवे की हो गई है। वहीं दूसरे नंबर पर स्टीव स्मिथ है, जिनकी रैंकिंग आठ सौ अठारह की है। न्यूजीलैंड के डैरिल मिचेल एक स्थान के फायदे से नंबर तीन के साथ बल्लेबाजी में बने हुए हैं। वहीं पाकिस्तान के बाबर आजम को भी एक स्थान का फायदा हुआ है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर।
बुमराह की जगह गदर मचाने को तैयार ये तेज गेंदबाज रांची स्टेट में करेंगे डेब्यू। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह को इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट मुकाबले में आराम करने दिया गया है, जिसके बाद ये चर्चा शुरू हो गई है कि आखिर रांची में खेले जाने वाले चौथे टेस्ट में तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज के साथी के तौर पर कौन उनका जोड़ीदार बनेगा। जी हां, इंग्लैंड के खिलाफ तेज गेंदबाज की अनुयायी करने वाले बुमराह को वर्कलोड मैनेजमेंट के तहत से आराम करने का ऐलान किया गया है और ऐसे में सिराज के कंधे पर दोहरी बोझ पड़ेगी। लेकिन अब खबर आ रही है कि बुमराह की गैर मौजूदगी में टीम इंडिया को एक और गेंदबाज मिल सकता है। रिपोर्ट की माने तो भारतीय टीम के तेज गेंदबाजी आक्रमण के बल्लेबाज के तेज गेंदबाज आकाशदीप को रांची टेस्ट में इंग्लैंड और इंडिया के खिलाफ चौथे टेस्ट में डेब्यू करवाने का मौका मिल सकता है। हालांकि रिपोर्ट में दावा किया गया है कि आकाशदीप जो रणजी ट्रॉफी में मुकेश के साथ ही थे, नई गेंद के साथ मोहम्मद सिराज के जोड़ीदार बन सकते हैं। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे इंस्टा, हाई क्विक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।